आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। आज की वीडियो में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी बच्चों को देनी है। ये इस वजह से भी ज़रूरी है क्योंकि जब आपके एग्जामिनेशन शुरू होने वाले होते हैं, यानी दो तीन महीने बाकी रह जाते हैं, तो इस तरह की कोई खबर ज़रूर आ जाती है जहां पे आपका पूरा का पूरा फोकस चेंज हो जाता है, यानी आपका जो रूटीन है, जो पढ़ने का फ्लो है, वो सब कुछ बदल जाता है। अभी रिसेंटली एसएससी एग्जामिनेशन लेने वाले जो वेंडर टीसीएस थे उनको बदल दिया गया है। अब दूसरा वेंडर नियुक्त कर दिया गया है जो आपके एग्जामिनेशन के जो क्वेश्चंस पेपर हैं वो बनाने वाले हैं। तो अब बच्चों के दिमाग में ये चीज़ आने लगी है कि सर पेपर किस तरह का होगा, क्या जो हम पीवाईक्यूज़ वगैरह लगा रहे हैं क्या वो लगाना सही है, और क्या जो पेपर का लेवल इंग्लिश का पहले आता था क्या वो आएगा, या बाकी भी पेपर का लेवल क्या उसी तरीके से आने वाला है। अभी तक हमने जो अपना सिलेबस पढ़ा है या जो हम पढ़ रहे हैं या जो पीवाईक्यूज़ हम लगा रहे हैं, जिस तरह के क्वेश्चंस पे हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, मॉक टेस्ट दे रहे हैं, क्या सब कुछ छोड़ करके फेंक देना सही होगा या कुछ नया हमें पढ़ने की ज़रूरत है। ये सारी चीज़ों को लेकर के मैं बस पाँच मिनट आपका लूँगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, सारा का सारा क्लैरिफिकेशन आप लोगों का हो जाएगा। जैसा कि पहले टीसीएस पिछले पाँच सालों से आपके पेपर को कंडक्ट करवा रही थी, पेपर का लेवल आप सभी लोगों ने देख लिया है, जिसमें इंग्लिश आपको हमेशा से बिल्कुल हलवा मिली है, मतलब बहुत अच्छा खासा लेवल इंग्लिश का तो रहा नहीं है। इवन बाकी पेपर्स का भी कुछ खासा, मतलब मैथ्स में देखा जाए तो थोड़ा सा अरिथमेटिक को ज़्यादा इन्होंने फोकस किया है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन कुछ खासा बदलाव या कुछ ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी पेपर देखने को नहीं मिला है। अब होता क्या है कि जब इस तरह की खबरें आती हैं तो दो तीन महीने एग्जामिनेशन को भी रह जाते हैं, तो बच्चे डिलेमा में आ जाते हैं, उनके दिमाग में ये सारी चीज़ें चलने लग जाती हैं कि यार अब क्या करेंगे। तो उनका जो पढ़ने का फ्लो है, जो उनका पढ़ने का रूटीन है, जो एक टाइम टेबल है, वो बिखर जाता है। तो सबसे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप जिस फ्लो में, जिस रूटीन में, जिस टाइम टेबल में आप लोग अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, उसी तरीके से आप पढ़ाई करते रहिए, अपनी पढ़ाई को ब्रेक मत करिए। जैसा कि आपको पता है पहले टीसीएस जो पेपर ले रही थी वही सारी सर्विसेज भी आपको प्रोवाइड कर रही थी, सॉफ्टवेयर एंड ऑल, लेकिन अब हर चीज़ के लिए अलग-अलग कंपनी जो है पेपर अलग बनाएगी और सॉफ्टवेयर एंड ऑल ये सारी चीज़ों को लेकर के अलग देखेंगे लोग। तो इसमें क्या बदलाव आ सकता है? तो देखिए, जो आपका डिलेमा है, जो सबसे बड़ी और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि क्या पेपर पहले जैसा ही आएगा या पेपर में अब कुछ बहुत बड़ा बदलाव हमें देखने को मिलने वाला है। ठीक है, मैं यहाँ पे आपसे बात करूंगा इंग्लिश को लेकर के। तो सबसे पहला मेरा सवाल आप लोगों से यही है, और खुद से पूछिए जिन लोगों को दिमाग में ये कंटिन्यूअसली चल रहा है कि क्या हम जो पढ़ रहे हैं वो हमें पढ़ना चाहिए, या जो हम पीवाईक्यूज पे ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं या मॉक टेस्ट लगा रहे हैं पीवाईक्यू बेस्ड, क्या वो हमें लगाना चाहिए, कि जो क्वेश्चन का लेवल अभी हमें जो ईजी टू मॉडरेट देखने को मिल रहा है तो क्या अब हमें डिफिकल्ट लेवल की चीज़ें पढ़नी चाहिए। तो सबसे पहले हम एक एक करके बात करेंगे। क्या जो आपके सिलेबस आप देख रहे हो, क्या इस सिलेबस के अंदर किसी भी तरह का थोड़ा सा भी आपको बदलाव देखने को मिला है? वेंडर चेंज हुआ है तो क्या वेंडर के चेंज होने के साथ साथ कहीं भी आपने किसी ऑफिशियल वेबसाइट एसएससी के आपने देखा है कि इंग्लिश का जितना भी सिलेबस पहले था, यानी ग्रामर के अंदर, vocabulary के अंदर जो कंप्रहेंशन पार्ट, उसमें कुछ भी बदला गया है? किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आया, सिलेबस आपका सेम है। दूसरी चीज़ ये है कि क्या पीवाईक्यूज अब एक बात बताइए ज़रा, अब होता क्या है कि जब किसी भी नए वेंडर को सौंपा जाता है कि भैया अब हम आपके हवाले कर रहे हैं, अब पेपर बनाने की जिम्मेदारी आपकी है, तो जाहिर सी बात है एसएससी क्या करेगी कि उनको सैंपल पेपर थमाएगी। देखिए ये हमारा एग्जामिनेशन है, इस ये ये एग्जामिनेशन आता है, ये ये हमारा क्राइटेरिया है, इस तरह के लेवल के पेपर हम अपने स्टूडेंट्स को देते हैं। तो जाहिर सी बात है जो उनके सैंपल पेपर जो उनके पास जाएगी वो उस चीज़ को एनालिसिस करेंगे कि हाँ यार पिछले पाँच दस सालों में किस तरह के क्वेश्चन इस एग्जामिनेशन के अंदर पूछे गए हैं। ऐसा तो है नहीं कि अगर आप SSC exams की तैयारी करें तो कैट लेवल का क्वेश्चन उसमें दे देंगे। हो सकता है एक आध दो क्वेश्चन, क्योंकि होता क्या है कि जब नया वेंडर आएगा तो थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी वो अपने हिसाब से तो डालेगा। हो सकता है दो चार क्वेश्चन आपको नए देखने को मिल सकते हैं, टेढ़े देखने को मिल सकते हैं, लेकिन सिलेबस में अगर किसी तरह का बदलाव है ही नहीं है, कुछ इस तरह का कुछ उन्होंने बोला ही नहीं है, और पीवाईक्यू से बढ़ करके वो क्या देंगे, ठीक है, या इससे अलग बहुत क्या दे सकते हैं। अगर आपकी 90% तक 80% तक पीवाईक्यूज आते हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और आपने अच्छे से अगर पीवाईक्यूज लगा रखे हैं और अगर अच्छे से आपने पूरा का पूरा सिलेबस कवर रखा है, हर कॉन्सेप्ट हर vocabulary आपको आती होगी, तो अगर थोड़ा सा टेढ़ा और तिरछा देंगे तो भी आप कर लोगे। बहुत ज़्यादा vocabulary में बदलाव ये दे सकते हैं, जैसे एक वर्ड है आपका लैंग्वेज, लैंग्वेज यानी लेजी, ठीक है। अब ये आपको पहले से पता है, हो सकता है उसके जगह पे वो लैंग्वेज ना देके इंडोलेंट शब्द दे दें या लैकाडेजिकल शब्द दे दें, तो मतलब वो देंगे वही वर्ड, हो सकता है उसके सिनोनिम में से कोई एक ऐसा वर्ड पिक कर लें जो आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। तो कहने का मतलब ना तो सिलेबस में कोई वो है बदलाव है, और आपके पीवाईक्यूज जैसा कि मैंने बताया कि सैंपल पेपर भाई उनको जो दिए जाएंगे उसी आधार पे आपका पेपर बनेगा। साथ ही साथ क्वेश्चन पैटर्न, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्वेश्चन पैटर्न और क्वेश्चन लेवल को लेकर के। हाँ, जैसा कि आप लोगों को पता है, ये ध्यान देने वाली बात है आपके लिए, क्योंकि जैसा कि आपको पता है जो क्वेश्चन पैटर्न है वो बदल सकते हैं। अभी रिसेंटली आईबी का पेपर हुआ था, आईबी के पेपर का पूरा का पूरा डिस्कशन मैंने पूरा किया हुआ है अपने चैनल के ऊपर, आप देख सकते हैं। उसमें उसका पैटर्न चेंज था, ऐसा नहीं कि vocabulary में कुछ नया दिया या ग्रामर में कुछ नया दिया, बस उनके जो पूछने का तरीका था वो थोड़ा अलग था और वो थोड़ा लेंदी बनाता है। यानी जब आप पेपर देंगे ना तो वो आपको पढ़ने में, उनके इंस्ट्रक्शन को समझने में, क्वेश्चन को करने में वो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा। तो हाँ, ये हो सकता है कि जो क्वेश्चन के पूछने का उनका तरीका है वो पैटर्न चेंज कर दे, वो सिलेबस, कॉन्सेप्ट, vocabulary नहीं चेंज कर सकते, पैटर्न चेंज कर सकते हैं। जैसे बैंकिंग का जो पैटर्न होता है वो थोड़ा सा लेंदी होता है, तो हो सकता है पेपर थोड़ा सा लेंदी आ सकता है। क्वेश्चन के लेवल की बात करें, जैसा कि आपको पता है कि हमेशा से जब इंग्लिश को लेकर के बात होती है तो बच्चों के मन में मैथ्स को लेकर के बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं कि सर हाँ वो थोड़ा सा लेंदी था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, लेकिन इंग्लिश हमेशा से लोगों के लिए हलवा ही रही है। मतलब हाँ सर इंग्लिश का पेपर कुछ खासा नहीं आया था, ईजी था, vocabulary भी आ रही थी, तो हाँ हो सकता है इस बार वो ऐसा पेपर बनाएं कि उसका लेवल थोड़ा सा टफ रहे, क्योंकि इंग्लिश को लोगों ने हमेशा से हलवा समझा है। तो इंग्लिश में इधर बीच ना तो ग्रामर के क्वेश्चन, क्योंकि आप 2018 से पेपर उठा के देखिए, जब से टीसीएस करवा रही है 2018 से 2023 का आप कोई भी पेपर, चाहे प्री उठाइए चाहे मेंस उठाइए, आप ऐसे चुटकियों में उन पेपर को कर सकते हैं।
बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या बहुत अलग आपको vocabulary देखने को नहीं मिलती, बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और बहुत अलग तरीके का ग्रामर के जो क्वेश्चन है वो नहीं देखने को मिलते। और साथ ही साथ अगर आप कंप्रहेंशन पार्ट पे भी फोकस करें तो इस सारे के सारे Question 23 को देखें, 22 को देखें तो बहुत अलग वो भी आपको देखने को नहीं मिलता है। तो हाँ, हो सकता है कि इनके लेवल में थोड़ा सा बदलाव किया जा सकता है और इनके पैटर्न में थोड़ा सा बदलाव किया जा सकता है। तो अब देखिए क्या है कि अगर आपका फोकस सीजीएल है या सीएचएसएल है, आन-, आगे आने वाले एग्जामिनेशन के लिए आप बहुत अच्छे से फोकस कर रहे हैं, तो अभी ये जो सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम लेने वाले हैं वहाँ से इनके पैटर्न का भी पता चल जाएगा और इनके लेवल का भी पता चल जाएगा और हमें एक आइडिया तो लग जाएगा। तो अभी के लिए मेरी आप सभी लोगों से हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट है, दुनिया भर की वीडियो इधर उधर देखना बंद करिए। अपना जिस तरीके से आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, बिल्कुल भाई मेरे वैसे ही एग्जामिनेशन की तैयारी अपना लगे रहो फुल फ्लेज में। जिन टीचर्स से भी पढ़ रहे हो उनका सिलेबस कंप्लीट करो जैसे वो आपको करवा रहे हैं। अगर आप कंपेटिबिलिटी बन रही है उनके साथ आप पढ़ते रहिए। साथ ही साथ पूरे पाँच साल के पीवाईक्यूज को लगा डालिए अच्छे से, मॉक टेस्ट लगाते रहिए, फालतू की खबरों पर डिस्ट्रैक्ट मत होइए। हाँ, रही बात पैटर्न का और लेवल का, जैसा कि मैं अपने जो हमारा PRACTICE BATCH हमने लॉन्च किया है उसमें आप पैटर्न देखोगे तो ज़बरदस्त पैटर्न मैं करवा रहा हूँ, हर तरह का पैटर्न करवा रहा हूँ। साथ ही साथ जो यूट्यूब पे भी मैं प्रैक्टिस करवाता हूँ उसमें भी डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स के ऊपर हम लोग Question कर रहे हैं और अच्छा Question का लेवल भी रखा जाता है। तो ये दोनों का पता हमें तो पहले एग्जामिनेशन से ही पता चल जाएगा कि भैया ये किस रास्ते की तरफ बढ़ रहे हैं, उसी तरीके से हम लोग सारा ही चीज़ों को बदल देंगे। लेकिन जब तक ऐसा उनका पहला कोई एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं होता है और उनका Question पेपर बाहर निकल करके नहीं आता है तो हम अपनी तरफ से किसी तरह का कोई आकलन नहीं कर सकते हैं। और रही बात क्या बदलेगा, तो मैं आपको इस चीज़ को लेकर के क्लियर कट जवाब दूँगा, नहीं, किसी तरह का कोई बहुत बड़ा बदलाव आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। क्योंकि अगर बदलाव तब होता जब वो सिलेबस में किसी तरह का कोई बदलाव करते। सिलेबस बिल्कुल सेम है तो क्वेश्चंस वहीं से आने हैं। और जाहिर सी बात है जो भी वेंडर आएगा वो जो पिछले पाँच साल के पेपर हैं और जो एसएससी उनको सौंपेगी, ये हमारा सैंपल पेपर है, उसी के आधार पे वो Question बनाएँगे। तो Question को थोड़ा ट्रिकी कर सकते हैं, Question को थोड़ा कंफ्यूजिंग कर सकते हैं। तो आप ही एस्पिरेंट हैं, आपको भी पूरा कंसंट्रेट होकर के, पूरा फोकस होकर के, अच्छे से हर चीज़ को समझ करके अपने टीचर के गाइडेंस में पढ़ना है, जिससे वो आपको बता सके कि भाई अगर चीज़ें ट्रिकी हो सकती हैं, कंसेप्चुअल हो सकती हैं, क्रिटिकल हो सकती हैं, तो किस तरीके से हो सकती हैं। तो भाई मेरा बस यही कहना है आप सभी लोगों से कि अच्छे से अपनी पढ़ाई करें, ठीक है, जिस तरीके से फ्लो में है उसी तरीके से अपना फ्लो मेंटेन करें और ये सिलेक्शन पोस्ट का पेपर जा कर के ज़रूर दें या उसको देखें समझें एक बार, भले आप सीजीएल को टारगेट कर रहे हैं, इससे आपको आइडिया लगेगा। उम्मीद करता हूं कि जितने भी डिलेमा आप लोगों के दिमाग में थी वो एकदम क्लियर हुई। बहुत प्रॉपरली हमने देखा है, इन चीज़ों को समझा है, उसके बाद मैं आपके सामने वीडियो लेकर के आ रहा हूँ जिससे आपको इन चीज़ों को लेकर के क्लैरिटी रहे। पीवाईक्यूज लगाते रहें और अपना सिलेबस कंप्लीट करते रहें। रही बात पैटर्न और Question लेवल की, वो पहले जब इनका पेपर होगा उसमें पता चल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। Thank you so much.